चलिए जी, हम हमारा अगला चैप्टर शुरू करते हैं, फंक्शंस। बहुत ही मजेदार चैप्टर है। यहां से कैलकुलस शुरू होती है। कैलकुलस का जेई में कितना वेटेज है, क्या है, ये बताने की जरूरत नहीं। अच्छा खासा वेटेज है कैलकुलस का, बहुत अच्छा खासा वेटेज है। मतलब यदि हम हाँ जेई के हिसाब से बात करें तो मिनिमम मिनिमम 35% कैलकुलस आता है और ये 60% तक चला जाता है कई बार। तो इस बार भी कैलकुलस के क्वेश्चन जेई एडवांस में ज़्यादा थे। तो कैलकुलस मिनिमम 35% और 35% का मतलब हो आपको बताने की जरूरत ही नहीं है, आप तो जानते हैं, ज्ञानी हैं सारे के सारे, कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स मिलाकर यदि 15% आ जाएं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स मिलाकर 15% आ जाएं तो हम माँ बाप को मुंह दिखाने लायक होते हैं, एडवांस के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं। चाहे हमारा कुछ हो नहीं, लेकिन माँ बाप को मुंह दिखा सकते हैं, देखो हाँ मैं एडवांस के लिए क्वालिफाई कर गया हूँ, आप नहीं बोलना कुछ भी। 35% ऐसे में गजब, और वो भी मैथ्स के अंदर कैलकुलस का बहुत जबरदस्त वेटेज है। और कैलकुलस में यदि पढ़ने के लिए कोई टॉपिक है तो वो है फंक्शन या फिर एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, और ज्यादा से ज्यादा डेफिनेट इंटीग्रल। मेनली तो फंक्शन और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव दो ही चैप्टर मानता हूं फंक्शन क्या क्या कहते हैं पूरे कैलकुलस में, जो वाकई दिमाग के ढक्कन खोल देते हैं, और यदि वो नहीं खोले हमने ढक्कन तो हम ढक्कन कहलाते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना है, ये बहुत मजेदार चैप्टर है, कैलकुलस का पहला चैप्टर है और कैलकुलस की एक तरह से नींव है, प्लेटफॉर्म है कैलकुलस का, जान है, सोल है। इसको समझना बहुत अच्छे से जरूरी है। इसके बाद का जो चैप्टर आएगा फंक्शन के साथ ही मैं आईटीएफ इसके साथ ही मानता हूं, मैं फंक्शन आईटीएफ अलग अलग नहीं मानता हूं, ठीक है। और इसके बाद जो लिमिट, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, ये सब छोटे छोटे से बहुत आसान आसान से चैप्टर हैं। इनके इनके क्वेश्चन का मतलब एग्जाम में हलवा, फटाफट से गप कर लेना है, होगा 100%। लेकिन फंक्शन, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, ये दोनों चैप्टर ऐसे हैं जो कैलकुलस के अंदर माइलेज क्रिएट करते हैं, जो एक्चुअली सब और हम का डिफरेंस जिसकी हम बार बार बात करते हैं वो क्रिएट करते हैं। तो इस चैप्टर को हम शुरू करेंगे। चैप्टर को शुरू करने का थोड़ा सा अंदाज मेरा अलग है। पहले मैं यहाँ कुछ स्पेशल फंक्शंस की बात करूंगा। स्पेशल फंक्शंस में फंक्शन की डेफिनेशन की भी बात नहीं कर रहे हैं अभी हम, क्या फंक्शन होता है क्या नहीं होता वो सब बाद में देखेंगे हम, अगली क्लास में देखेंगे। अभी हम बात करेंगे कुछ स्पेशल फंक्शंस की, some special functions, some special functions. अब इन कुछ स्पेशल फंक्शंस में से दो फंक्शन तो हम देख चुके हैं, एक तो लॉगरिथमिक, हाँ लॉगरिथमिक फंक्शन बेसिक में हमने देख लिया है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन बेसिक में हमने देख लिया है। उनको भी एक बार वापस हम ग्राफ व्राफ तो बनाएंगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ सब कुछ समराइज करना बहुत जरूरी है। मैं यहाँ पे सबसे पहले जो डील करना चाह रहा हूँ वो है मेरे बच्चे मॉड्यूलस फंक्शन।
Modulus functions. Modulus functions की बात करें तो इस फंक्शन का एक और नाम है and that is absolute value functions. Absolute value functions, modulus function या एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन। ठीक है, तो यहां पे मॉड्यूलस फंक्शन या एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन क्या है, थोड़ा सा आइडिया आपको होगा। Mod, mod, mod function y equals to mod x, y equals to mod of x minus one, और ये सारी चीजें जो आपने देखी हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, मॉड्यूलस फंक्शन। हम आज के पहले सेगमेंट के अंदर इस फंक्शन की पूरी की पूरी चीरफाड़ करेंगे, इसका पूरा पोस्टमार्टम करेंगे, इसको बिल्कुल बिंदास अच्छे से क्लियर करेंगे। देखिए कुछ क्वेश्चंस इसके आपको पता है कि शायद क्वाड्रेटिक में भी शीट में थे, कुछ जो है शायद सीक्वेंस में भी एक दो क्वेश्चन थे, तो मैंने आपसे वहां यही कहा था कि जब हम मॉड्यूलस फंक्शन पढ़ेंगे तब ये क्वेश्चन आपसे बहुत आराम से हो जाएंगे। ठीक है, तो आज हमारी वही क्लास है। इसमें एक्चुअली करते क्या है बच्चे कि y is equals to mod of x, x enclosed in vertical bars, यानी y is equals to mod of x। Read करते हैं इसको mod of x या सिंपली mod x, ये सारी चीजें आपको पहले से पता है। ठीक, इसमें है क्या एक्चुअली, ये जो mod x है ये एक्चुअली आपको क्या देता है, ये देता है distance of x from zero on real number line, कि रियल नंबर लाइन पर जीरो का जो x से डिस्टेंस है उसे mod x बोलते हैं। ठीक, मतलब क्या देखिए कि मेरे बच्चे यदि ये हमारा नंबर लाइन है, ये नंबर लाइन रियल नंबर लाइन पे ये जीरो है, यहां कहीं मैंने x लिया तो ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस जो है ये mod x कहलाती है। जरूरी नहीं है कि राइट साइड में हो, ये आपको सबको कहाँ क्लियर है कि ये x तो लेफ्ट साइड में भी होता है, हो सकता है, तो यहां भी ये जो डिस्टेंस है यही mod x कहलाएगा। Is it clear? अब यहां से क्या समझ में आता है कि अच्छा ये डिस्टेंस हैगा, हाँ ये जो है जीरो से डिस्टेंस है। अब जीरो से डिस्टेंस का क्या मतलब है कि भैया डिस्टेंस है तो कभी नेगेटिव नहीं हो सकती, ऑब्वियस सी बात है, किसी का भी किसी से डिस्टेंस तो कभी नेगेटिव होता ही नहीं, नहीं होता है ना। तो यहां पे ये यदि डिस्टेंस है तो ऑब्वियसली ये कैसी क्वांटिटी है, नॉन नेगेटिव क्वांटिटी है। यानी मैं क्या सक, कह सकता हूं कि this will always be greater than equals to zero. ये हमेशा कैसा होगा कि भैया ये हमेशा एक नॉन नेगेटिव क्वांटिटी होगी, इसकी मिनिमम वैल्यू यदि हो सकती है तो वो जीरो हो सकती है। कब? जब आपका x एग्जैक्टली इस ओरिजिन यानी जीरो के साथ कोइंसाइड कर जाए।
बाकी सारे केसेस में तो हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू होगी। तो ध्यान रखना है कि भैया absolute value of, absolute value function की बात करें, मॉड फंक्शन की बात करें, तो एक्चुअली ये क्या है, डिस्टेंस है। अब हम इसको एक्चुअल डिफाइन करते हैं। डिफाइन, एक्चुअल डिफाइन करने का क्या मतलब है, देखिएगा। उसके लिए मैं छोटे-छोटे से दो चार एग्जांपल आपसे पूछता हूं तो आप आसानी से इसको डिफाइन कर पाएंगे खुद। मैंने कहा मेरे बच्चे कि यदि x की वैल्यू सेवन है तो क्या आप हमें मॉड x का वैल्यू बता सकते हो? आप कहोगे सेवन। नंबर लाइन पे सेवन का जीरो से डिस्टेंस तो सेवन ही होता है, होता है नहीं होता है। मैं आपसे कहूं कि मेरे बच्चे x का वैल्यू यदि थ्री पॉइंट थ्री सेवन है तो मॉड x का वैल्यू, फिर आप कहोगे कि सर थ्री पॉइंट थ्री सेवन ही होने वाला है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। फिर मैंने आपसे कहा कि नहीं मेरे बच्चे x की वैल्यू यदि जीरो है तो मॉड x का वैल्यू क्या है, तो आप कहोगे जीरो ही है, कोई डाउट ही नहीं है। फिर मैंने कहा कि नहीं मेरे लाल, आप मुझे x की वैल्यू माइनस सेवन पॉइंट टू का एब्सोल्यूट वैल्यू यानी मॉड x बता सकते हो क्या? आप कहेंगे बिल्कुल बता सकते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे जो मॉड x की वैल्यू आएगी वो सेवन पॉइंट टू आएगी, बिल्कुल सही है। माइनस सेवन पॉइंट टू का एब्सोल्यूट वैल्यू यानी न्यूमेरिकल वैल्यू जो है वो सेवन पॉइंट टू ही है। इसका मतलब मॉड्यूलस ऑफ x कितना होगा, सेवन पॉइंट टू होगा। जी हाँ, ये सारी चीजें आपको क्लियर है। इसी डाटा से हम इस फंक्शन को एक्चुअली प्रॉपर डिफाइन कर सकते हैं। कैसे? कि मेरे बच्चे हमारा फंक्शन है y is equals to mod of x। मैंने यहां पर दो केसेस देखे। कौन कौन से दो केसेस देखे? जो मैंने डाटा लिया उसमें मैंने देखा कि यार जब भी मैं पॉजिटिव ले रहा हूं तो जो मैं दे रहा हूं वही फाइनली मुझे मिल रहा है। जब भी मैं एक जीरो ले रहा हूं तो जो दे रहा हूं वही मिल रहा है। लेकिन जब मैं एक नेगेटिव वैल्यू ले रहा हूं यानी नेगेटिव वैल्यू दे रहा हूं फंक्शन को, तो वो मुझे एक पॉजिटिव दे रहा है। यानी यहां देख रहे हैं कि नेगेटिव के अलावा बाकी सारी वैल्यूज में क्या हो रहा है कि जो दे रहे हैं वही मिल रहा है। बस नेगेटिव के केस में क्या हो रहा है, दे तो नेगेटिव रहे हैं, मिल पॉजिटिव रहा है। तो हम ये देख पा रहे हैं कि यार इसको मैं दो तरह से कैटेगराइज कर सकता हूं कि जो दी जा रही है वैल्यू वो नॉन नेगेटिव है या नेगेटिव है। यही है, जो वैल्यू दी जा रही है वो नॉन नेगेटिव है या नेगेटिव है। नॉन नेगेटिव केस में बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है कि जो दिया जा रहा है वही मिल रहा है। इसका मतलब यहां आप x दोगे तो x ही मिलेगा यदि x एक नॉन नेगेटिव क्वांटिटी है। क्लियर? X यदि एक नॉन नेगेटिव क्वांटिटी है यानी पॉजिटिव है या जीरो है तो जो हम देंगे वही हमें मिलेगा। X हम दे रहे हैं तो x ही हमें मिलेगा।
लेकिन क्या होगा जब x यानी एक इनपुट जो आप दे रहे हो वो नेगेटिव है? मेरे बच्चे x जब नेगेटिव है तो हमें दिख रहा है कि x नेगेटिव होने के केस में हमें मिल तो पॉजिटिव ही रहा है। अब यदि जो दे रहे हैं वो नेगेटिव है और जो मिल रहा है वो पॉजिटिव है, तो इनपुट और आउटपुट को यदि मैं रिलेट करना चाहूं कि जैसे मैंने यहां किया क्या कि जो दिया वही मिला, तो यहां कैसे रिलेट करूंगा? बहुत आसानी से रिलेट कर सकता हूं। मैं दे क्या रहा हूं? नेगेटिव वैल्यू, मिल क्या रहा है? Positive value. एक पॉजिटिव वैल्यू और एक नेगेटिव वैल्यू में रिलेशन यदि मैं एस्टेब्लिश करना चाहूं तो इस 7.2 को मैं ऐसे नहीं लिख सकता क्या? मैंने इसीलिए वो जगह छोड़ी हुई थी। देखो आप, माइनस ऑफ 7.2 मैंने दिया था एक्चुअली, मुझे मिला क्या? Plus 7.2। प्लस 7.2 माइनस 7.2 के साथ क्या किया गया कि वो प्लस 7.2 बना। माइनस 7.2 के साथ क्या किया गया कि वो प्लस 7.2 बन गया? कुछ नहीं, माइनस 7.2 के आगे एक माइनस और लगा दो तो दोनों माइनस कैंसिल हो जाएंगे और आपको प्लस 7.2 मिल जाएगा। इसका क्या मतलब हुआ कि भैया जो दे रहे हो उसका नेगेटिव मिल रहा है। दे क्या रहे हैं? माइनस सेवन पॉइंट टू, मिल क्या रहा है? Minus of minus seven point two, है कि नहीं? है ना? हाँ जी। इसका मतलब जब x एक नेगेटिव वैल्यू होगी तो मिलेगा हमें क्या? माइनस एक्स। देंगे x, मिलेगा माइनस एक्स। इस माइनस का यह मतलब कतई नहीं है कि मॉड जो है वो नेगेटिव हो गया। इस माइनस का मतलब आपको पता है कि एक्चुअली x नेगेटिव है, उसको पॉजिटिव बनाने के लिए हमने एक माइनस और लगाया है। यहां x ऑलरेडी नेगेटिव है, उसको पॉजिटिव बनाने के लिए माइनस लगाया हुआ है, तो ये माइनस एक्चुअली पॉजिटिव बनाने के लिए लगाया हुआ है। इससे नेगेटिव नहीं हो रही है क्वांटिटी। इससे ये नहीं समझना है कि मॉड जो है वो नेगेटिव वैल्यू दे रहा है, नहीं, x नेगेटिव है उसको पॉजिटिव बनाने के लिए माइनस लगाया है। अल्टीमेटली मॉड तो आपको हमेशा कैसी वैल्यू दे रहा है? पॉजिटिव। कि भैया आपने पॉजिटिव दिया पॉजिटिव मिल गया, आपने नेगेटिव दिया तो नेगेटिव का नेगेटिव मिला है, इसका मतलब पॉजिटिव मिला है। ये मॉड की एक्चुअल डेफिनेशन है। यदि हम ये समझ गए ना तो मॉड्यूलस फंक्शन समझ गए। क्या कि अंदर जो आपने दिया है वो यदि नॉन नेगेटिव है तो जो अंदर है वही बाहर मिलेगा, ठीक। फिर इसी तरह से अंदर जो दिया है वो यदि एक नेगेटिव वैल्यू है तो जो अंदर है उसका नेगेटिव बाहर मिलेगा, जो अंदर है उसका नेगेटिव बाहर मिलेगा। अंदर x है, बाहर मिला माइनस एक्स। ये यदि हमें समझ में आ गया तो बहुत आसान। इसको एक और मजदूर की तरह भी समझ, समझ सकते हैं। क्या लेमैन की तरह समझते हैं? बहुत सिंपल। यदि मॉड के अंदर की value non negative, mod plus sign से खुल जाएगा। मॉड के अंदर का value negative, mod minus sign से खुल जाएगा, खत्म।
ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं कि मॉड की जो ओपनिंग है वो या तो प्लस साइन के साथ होगी या माइनस साइन के साथ होगी। प्लस साइन के साथ कब होगी? जब अंदर की वैल्यू पॉजिटिव होगी। माइनस साइन के साथ कब होगी? जब अंदर की वैल्यू नेगेटिव होगी। ये बेसिक्स है बिल्कुल मॉड का। ये आता है, इसका मतलब मॉड आता है, कुछ नहीं, इसके बाद कुछ बचता ही नहीं। अब देखिएगा यहां यदि मैं इसका स्केच बनाना चाहूं, <clears throat> ग्राफ बनाना चाहूं, ग्राफ बना सकते हैं बहुत आसानी से। देखो आप बहुत आसानी से इसका ग्राफ बना सकते हैं। कैसे भैया? जब x नॉन नेगेटिव है यानी पॉजिटिव x एक्सिस की तरफ बात करें तो y किसके इक्वल है? x, y equals to x line, ये होती है y equals to x line, ये रहा y equals to x। जब x positive x axis, x axis की तरफ है यानी x कैसा है? पॉजिटिव है। फिर जब x नेगेटिव है तब हमें कौन सी लाइन बनानी है? Y equals to minus x, ये होती है y equals to minus x line, तो ये y equals to minus x line लीजिए। नेगेटिव x एक्सिस की तरफ y equals to minus x, positive x axis की तरफ y equals to positive x यानी y equals to x। तो ये तो हो गया y equals to x और ये हो गया y equals to minus x। Angle of inclination की बात करें तो ये 45 डिग्री होता है। अब ये कैसे पता चला? कई तरीके हैं। वैसे आप सब हाँ समझदार बच्चे हैं तो आप सबको पता है कि y equals to m x plus c, y equals to m x plus c, y equals to m x plus c की यदि बात की जाए तो आप सबको पता है कि ये m जो है ये लाइन का स्लोप होता है और लाइन का यदि एंगल x एक्सिस के साथ थीटा है, आप सब जानते हैं, तो फिर m किसके इक्वल होता है? tan थीटा, यानी लाइन का स्लोप होता है tan थीटा। तो यहाँ यदि मैं इसको लाइन को y is equals to m x plus c की तरह देखूं तो m की वैल्यू वन है, m का वैल्यू वन यानी tan थीटा का वैल्यू वन, tan थीटा का वैल्यू वन, इसका मतलब थीटा कितना? 45 डिग्री। जी हाँ, यहाँ पे ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन 45, यहाँ ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन 45, यानी ये वाला एंगल 135। आप सबको पता है कि ये हाँ, tan पाई माइनस 45 हो जाएगा, tan pi minus forty five is minus tan forty five, और इसका स्लोप भी दिख रहा है कि y equals to m x plus c से कंपेयर करें तो m की वैल्यू माइनस वन यानी स्लोप माइनस वन है, यानी ये एंगल 135 आएगा। ठीक, तो यहां दिख रहा है कि ये हमारा ग्राफ हो गया y equals to modulus of x। इस ग्राफ से भी दिख रहा है कि इस ग्राफ का कोई भी पॉइंट x एक्सिस के नीचे नहीं है, यानी उसका y कोऑर्डिनेट नेगेटिव नहीं है। इसका मतलब यहां से भी मैं क्या कह सकता हूं कि modulus x will always be greater than equals to zero. Is it clear? I think definitely it must be clear. देखिए अब क्या होगा, ये तो हमारा बेसिक मॉड हो गया मॉड एक्स, और इसको हमने पूरा डिफाइन भी कर दिया, सारी चीजें समझ ली, डिस्टेंस है ये सारी बात भी समझ ली। अब यहां पर देखते हैं अगली चीज, एक और क्वेश्चन लेते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं। क्या आप मुझे y is equals to modulus of x minus one को डिफाइन करके दे सकते हो कि ये क्या है?
अब कैसा भी मॉड दे दिया जाए, यदि हम मॉड का बेसिक समझ गए हैं तो सारी चीजें बहुत आसानी से हम कर सकते हैं। समझिएगा, यदि हम मॉड का बेसिक समझ गए हैं तो सारी चीजें बहुत आसानी से कर सकते हैं, किसी भी मॉड को हम डिफाइन कर सकते हैं। यहां देखिएगा, y equals to modulus of x minus one, मुझे इसको डिफाइन करना है और साथ ही साथ इसका स्केच बनाना है। तो कॉन्सेप्ट क्या, कॉन्सेप्ट तो हमने एक ही सीखा है, सुनिएगा दोबारा, क्या सीखा है? अंदर की वैल्यू यदि नॉन नेगेटिव है तो मॉड प्लस साइन से खुल जाता है, यानी जो अंदर है वही बाहर मिलता है। ठीक है, तो हमने पहला केस लिया, अंदर का वैल्यू, अंदर क्या है, x minus one, ये यदि नॉन नेगेटिव है यानी ग्रेटर देन इक्वल्स टू जीरो है तो जो अंदर है वही बाहर मिलेगा या मॉड प्लस साइन से खुल जाएगा, ऐसी बात समझ लेते हैं, यानी x minus one आ जाएगा। ठीक, x minus one greater than equals to zero का मतलब क्या आ गया, x greater than equals to one है। फिर अगली पॉसिबिलिटी क्या थी, अगली पॉसिबिलिटी फिर सिंपल क्या कि अंदर की वैल्यू जो कि x minus one है वो नेगेटिव है, अंदर का वैल्यू यदि नेगेटिव है तो मॉड जो है वो माइनस साइन से खुलता है, या ये समझें अंदर जो है उसका नेगेटिव हमें बाहर मिलता है। तो अंदर तो है मेरे बच्चे x minus one, बाहर क्या मिलेगा, minus of x minus one, यानी वन माइनस एक्स। और ये कब मिल रहा है, जब x लेस देन वन है। खत्म। तो कितना आसान है देखो आप। और यहां से मेरे पास एक तरह से यदि मैं देखूं तो y is equals to mod of x minus one की डेफिनेशन आ गई कि this will be equals to x minus one if x is greater than equals to one, this is equals to one minus x if x is less than one. Finally हमें वैल्यू पॉजिटिव चाहिए होती है, तो आप दिख भी रहा है यदि x वन या वन से बड़ा है तो x minus one पॉजिटिव होगा, यदि x वन से छोटा है तो वन माइनस एक्स पॉजिटिव होगा। बस यही ध्यान रखना है। ग्राफ बनाते हैं, चलिए ग्राफ बना लेते हैं जी। दिख रहा है कि जहां डेफिनेशन बदल रही है वो पॉइंट कौन सा है। पहले तो इस वाले में तो वो पॉइंट था जीरो जहां पर डेफिनेशन बदल रही थी। अभी ये पॉइंट कहां है जहां डेफिनेशन बदल रहा है, x इक्वल्स टू वन। तो हमने x equals to one mark कर दिया। वन के आगे अलग लाइन है, वन के पहले अलग लाइन है। वन के आगे लाइन क्या है, y equals to x minus one. ये लीजिए y equals to x minus one. One के पहले कौन सी लाइन है, वन माइनस एक्स, ये है one minus x, y equals to one minus x. ये एंगल बता सकते हो क्या? बहुत आसानी से y equals to m x plus c से कंपेयर करते हैं। mx प्लस सी से कंपेयर किया तो m का वैल्यू वन, tan theta one, theta forty five, इसका मतलब ये एंगल अभी भी कितना होगा 45, ये एंगल भी सिमेट्री से कितना होगा 45। क्या समझ में आया?
बहुत आसान है कि मॉड का ग्राफ हमेशा एक वी शेप बनेगा। वो वी शेप किस पॉइंट पे बनेगा? जिस पॉइंट पे डेफिनेशन स्विच हो रही होगी। जीरो पे हो रही तो जीरो पे वी शेप बना देनी है, वन पे हो रहा है तो वन पे वी शेप बना देना है। तो यहां पे हमें दिख रहा है वी शेप बनता है जीरो या वन पर। जीरो पर यदि डेफिनेशन बदल रही तो जीरो पे, वन पर डेफिनेशन बदलेगी तो वन पे होगा। हाँ, अब क्या ये सारी बातों के बाद आप मुझे फटाफट से इसको डिफाइन करके दे सकते हो क्या? <clears throat> बिल्कुल कर सकते हैं, कतई परेशानी नहीं। कैसे? सेम फंडा एक ही है, मैंने कहा ना बेसिक एक ही है मॉड का। अंदर की value non negative, mod plus sign से खुल जाएगा, अंदर का value negative, mod minus sign से खुल जाएगा। ये आता है इसका मतलब सब आता है। देखो अंदर की value non negative, non negative का मतलब 2x plus one greater than equals to zero, 2x plus one greater than equals to zero यानी x is greater than equals to minus one by two, 2x plus one greater than zero, तो 2x is greater than minus one, x is greater than equals to minus half, होगा नहीं होगा? ठीक, तो इसी तरह से minus of 2x plus one, if inner value is negative यानी 2x plus one is negative, x is less than minus half. लीजिए जी, खेल खत्म हो गया, खेल खत्म। देखो आ गया। अब आपको समझ में आया कि ये जो मैंने पूरे प्रोसेस से बताया, ये जो पॉइंट है जहां पे डेफिनेशन बदलती है वो कैसे निकल के आता है, बड़ा आसान है, वो बड़ा आसान है। कैसे बड़ा आसान है भैया? इसके अंदर जो रखा हुआ है उसको जीरो किया, x की वैल्यू जीरो मिली, जीरो पर डेफिनेशन बदली, जीरो पे वी शेप बना दी। फिर इस वाले केस में मॉड के अंदर क्या रखा हुआ है, x minus one, x minus one को जीरो किया, x की वैल्यू वन आई, वन पे डेफिनेशन बदली और हमने वन पे वी शेप बना दिया। इस वाले में क्या हो रहा है कि अंदर की वैल्यू 2x plus one, इसको जीरो किया, x का वैल्यू क्या आया माइनस हाफ, माइनस हाफ पर डेफिनेशन बदलेगा, माइनस हाफ पर वी शेप बना दो, ये आ गया ग्राफ। इस बार ये एंगल क्या होगा, सेम 45। क्या हमेशा 45 होता है? नहीं, मैं आपको बिल्कुल लॉजिकली समझा रहा हूं। 45 होगा, कितना होगा ये सब हम कैसे निकालेंगे, y equals to m x plus c से डेफिनेशन कंपेयर करेंगे। ये लाइन मेरे बच्चे कौन सी है, y equals to two x plus one, यही है ना।
Y equals to m x plus c से कंपेयर करें तो m की वैल्यू यानी स्लोप की वैल्यू यानी tan थीटा की वैल्यू कितनी, 2, tan थीटा 2, थीटा 45 नहीं है, उससे ज्यादा है। इसका मतलब यहाँ ये जो एंगल है ये थीटा tan इनवर्स ऑफ 2 आएगा, क्योंकि tan थीटा की वैल्यू 2 है। तो हर बार एंगल 45 हो जरूरी नहीं। 45 सिर्फ कब होगा, जब x का कोफिशिएंट 1 होगा, स्लोप 1 होगा, m की वैल्यू 1 होगी तब होगा। और यदि m का वैल्यू 2 है तो स्लोप जो है वो tan इनवर्स 2 हो जाएगा, m का वैल्यू 5 है तो स्लोप tan इनवर्स 5 हो जाएगा, खत्म। ये बेसिक्स है मॉड का और मेरे हिसाब से ये बिल्कुल आपको क्लियर है। अब देखते हैं क्या है, इस पर किस तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे, उन सब की बात करते हैं। और आप ये मान लो कि यदि आपने ये बेसिक सीख लिया कि अंदर की वैल्यू हाँ क्या कहते हैं पॉजिटिव तो मॉड प्लस साइन से खुलेगा, अंदर का वैल्यू नेगेटिव तो मॉड माइनस साइन से खुलेगा। एक पॉइंट पे डेफिनेशन बदलेगा, वो पॉइंट कैसे निकालेंगे, अंदर की वैल्यू को इक्वल्स टू जीरो करो, एक्स की वैल्यू जो आएगी वहां पर डेफिनेशन बदलेगी। जैसे यहाँ माइनस हाफ आया इसको जीरो करने से, यहाँ इसको जीरो करने से एक्स वन आया तो वन पर डेफिनेशन बदला, यहाँ इसको जीरो करने से एक्स जीरो आया तो जीरो पर डेफिनेशन बदला। बहुत आसान। Is it clear? I think clear तो होना ही चाहिए। आगे की बात करते हैं, अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं। फाइंड x फॉर विच, देखिए आज की क्लास में हम ऐसा हाँ, थ्योरेटिकल पार्ट अलग और प्रैक्टिस सेशन अलग ऐसा कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि इस वाले चाह क्या कहते हैं उसमें पूरे में मुझे हर चीज़ों को बहुत तरीके से समझाने की ज़रूरत है, तो मैं यहाँ पे वो सेग्रीगेशन नहीं करूँगा। आज की क्लास हम वन गो में ही करेंगे ऐसे ही, ठीक है, जैसे हम करते हैं। देखिए इसके बाद पहला कि x की वैल्यू निकालो, जबकि आपको मॉड ऑफ x का वैल्यू या मॉड ऑफ x प्लस फाइव का वैल्यू लिख देता हूं मैं कि mod of x plus five का वैल्यू माइनस टू है, ठीक है। सेकंड, फिर mod of two x minus three की वैल्यू टू है तो x की वैल्यू बतानी है। तीसरा, mod of three x minus one का वैल्यू x है तो मॉड की वैल्यू बतानी है। चलिए ये सारी चीजें हैं, ये सब जो है इनके आंसर आप मुझे बताओ, फिर हम बातें करते हैं आगे। तो यहाँ पे उम्मीद करता हूं कि आपने वीडियो पॉज करके पहले तीन क्वेश्चन कर लिए हैं, इनको डिस्कस करते हैं, फिर और क्वेश्चंस पे आएंगे। चलिए मेरे बच्चे, पहले क्वेश्चन का आंसर आप सभी ने निकाल दिया। क्या कि सर बहुत सिंपल है कि यहाँ पे पहले क्वेश्चन का आंसर हम आसानी से निकाल दिए हैं। क्या कि जो आंसर आएगा वो आएगा कि मॉड x प्लस फाइव यदि माइनस टू के इक्वल है तो x की वैल्यू आपने ऐसे निकाल दी। क्या ऐसे निकाली, Plus minus x plus five is equals to minus two. ऐसा करने से आपके पास x plus five is equals to plus minus two आ गया। X की वैल्यू आपके पास या तो माइनस थ्री आ गई या माइनस सेवन आ गई। यही निकाली आपने, ढक्कन हो बड़े वाले। आपको कितनी बार समझाया, चीजों को सुना करो, उसके साथ साथ किया करो, सिर्फ सुनने से काम नहीं होगा। मैंने यहां जब मॉड एक्स डिफाइन किया तब भी बताया कि this will always be greater than equals to zero, graph बना के भी बताया कि this will always be greater than equals to zero. यही सब तो है ना। क्या कभी किसी नंबर का एब्सोल्यूट वैल्यू नेगेटिव हो सकता है क्या? मैंने तो इतने अच्छे से बताया कि तो ये क्या होता है, डिस्टेंस होता है, और जब ये डिस्टेंस होता है तो क्या कभी नेगेटिव हो सकता है? नहीं हो सकता। तो फिर क्या कभी कोई ऐसा x होगा, क्या कोई x प्लस फाइव ऐसा नंबर होगा जिसके एब्सोल्यूट वैल्यू की वैल्यू माइनस टू होगी? क्या किसी नंबर का न्यूमेरिकल वैल्यू नेगेटिव होगा? कभी नहीं होगा। ये तो क्वेश्चन ही गलत है। There is no solution. कोई ऐसा x नहीं होगा जिसमें x प्लस फाइव की एब्सोल्यूट वैल्यू नेगेटिव आ जाए। खत्म, गलत था question, no solution. x belongs to five, no solution को फाइव से भी लिखते हैं, इसका मतलब है नल सेट, नो सोल्यूशन। शायद पहले भी मैं बता, मैं बता चुका हूं आपको। सेकंड वाला, सेकंड वाले में देखते हैं modulus of two x minus three is equals to two, इसका सोल्यूशन ये क्या आएगा? अब आप में से काफी लोगों ने हाँ किया कि सर इसमें आ जाएगा कि two x minus three is equals to plus minus two, तो या तो x की वैल्यू जो है वो वन हो जाएगी या x की वैल्यू जो है वो फाइव हो जाएगी। जी हाँ, x is equals to one या x is equals to five, sorry x one नहीं, प्लस माइनस टू, तो हमें एक तो मिल रहा है या तो वन, क्योंकि टू एक्स माइनस थ्री है ना, तो यहाँ पे प्लस माइनस टू करेंगे तो माइनस टू के केस में तो वन बाई टू आ जाएगा, बिल्कुल। और इसी तरह से यदि हम प्लस टू के केस में बात करेंगे तो फाइव बाई टू आ जाएगा। तो मैक्सिमम लोगों ने आंसर निकाल लिया कि सर या तो वन बाई टू आएगी एक्स की वैल्यू या फाइव बाई टू आएगी, बिल्कुल सही, या तो वन बाई टू आएगा या फाइव बाई टू आएगा। अब ये निकाला कैसे, देखिए बहुत आसान सी बात है, बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है, उसको समझेंगे तो ऐसे क्वेश्चंस में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी आप कहोगे नहीं हमें तो ऐसे क्वेश्चन में प्रॉब्लम होती ही नहीं है, अभी धीरे धीरे बात करेंगे, यहाँ आगे बढ़ेंगे तब आपको प्रॉब्लम भी क्रिएट होगी यदि आप नहीं समझे तो। लेकिन समझ के चलोगे तो क्वेश्चन में कैसा भी चेंज कर दिया जाए, उसकी पैकिंग कैसी भी कर दी जाए, हम उसे अनपैक करके सॉल्व कर देंगे, आसान है। देखिएगा इसके मतलब को समझो, इसकी भावनाओं को समझो। इसकी भावना क्या है, कह रहा है कि एक नंबर है टू एक्स माइनस थ्री, उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू टू है। एक नंबर है टू एक्स माइनस थ्री, उसका एब्सोल्यूट वैल्यू यानी न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है, टू है।
किस नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू टू होती है? आप कहोगे या तो नंबर टू हो या माइनस टू हो। भाई किस नंबर का एब्सोल्यूट वैल्यू जो है वो टू होता है, तो आपका एक ही आंसर होना चाहिए कि सर ऐसे दो नंबर हैं जिनकी एब्सोल्यूट वैल्यू टू है, या तो टू की या माइनस टू की। भैया जीरो से डिस्टेंस किसकी दो है, या तो टू की या माइनस टू की, ऐसे ही होगा नहीं होगा? तो यहां पर वही है कि एक नंबर जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू टू है उस नंबर की दो ही पॉसिबिलिटी है कि या तो वो प्लस टू रहा होगा या वो माइनस टू रहा होगा। ये है इस इक्वेशन का एक्चुअल मीनिंग। अब यदि मीनिंग समझ में आ गया तो आंसर तो निकल जाएगा। निकाल दो, एक बार प्लस टू लिया, एक बार माइनस टू लिया, प्लस टू लिया तो ये फाइव बाई टू आ गई एक्स की वैल्यू, माइनस टू लिया तो एक्स का वैल्यू वन बाई टू आ गया, खत्म। दोनों आंसर वैलिड है, ये दोनों ही आंसर सही हैं और जिन लोगों ने निकाल दिया था वो आते हैं। देखिए कुछ लोगों के दिमाग में एक कचरा होता है कि मॉड जब भी आ जाए plus minus plus minus sign के साथ खोल दो, प्लस माइनस साइन के साथ खोल दो और आंसर निकाल दो। नहीं, मैं फिर वही कह रहा हूं, कोई रूल नहीं बनाना है मैथ्स के अंदर, कोई रूल मत बनाओ। यदि आपने रूल बना लिया तो आपसे गड़बड़ होने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है। क्यों? क्योंकि एग्जाम वाले को भी पता है, जिसने पेपर फ्रेम करना है ना, उसको ये पता है कि आप लोग या टीचर्स कैसे रूल बना के जो है सारी चीजें क्लास में डिस्कस कर रहे होते हैं। चाहे मैं टीचर की बात करूं, चाहे मैं आपकी बात करूं, सब क्या करते हैं, एक कंफर्टेबल जोन से बाहर आने की कोशिश नहीं करते। और हम नॉर्मली क्या कर रहे होते हैं कि रूल बनाते हैं, और कई बार टीचर ईमानदारी से चीजें करवा भी रहा होता है, लेकिन बच्चा अपने आप से रूल बना रहा होता है, ये वाला सर ने ऐसे कराया, इसका मतलब ये वाला ऐसे होगा, ये वाला ऐसे कराया, इसका मतलब ये वाला ऐसे ही होगा। नहीं भैया, सर ने कुछ लॉजिक बताया होगा, उस लॉजिक को पकड़ो, उस प्रोसेस को मत पकड़ो। यदि आपने ऐसे पर ऐसा करना है, ऐसे पे ऐसा करना है, ये कर लिया ना, तो बहुत बड़ा कचरा हो सकता है, क्योंकि वो जो ऐसे पे ऐसा करना है उसका कोई कारण होगा, उस कारण के साथ छेड़छाड़ करते ही यहां सब चीजें बदल जाएंगी। तो ये ध्यान रखना है। ऐसा थोड़ी होता है कि यार एक व्यक्ति है, रोज घर से साउथ में जाता है इधर, तो हर बार साउथ में जाएगा। भैया कोई रीजन होगा साउथ में आता है, वो रीजन जैसे ही बदला वैसे ही वो नॉर्थ में जाना भी शुरू कर देगा। हो सकता है ना ऐसा। वो तो रीजन होता है, हर प्रोसेस का, हर रास्ते का एक कारण होता है, वो कारण बदलते ही रास्ता बदल जाता है, प्रोसेस बदल जाता है। तो ध्यान रखना, उस रीजन पर ही आप फोकस करो। यहां वही है, यहां रीजन क्या है, वो कह रहा है कि एक नंबर है टू एक्स माइनस थ्री जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू टू है, तो भैया उस नंबर की दो ही संभावनाएं हैं जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू टू होती है, क्या कि या तो वो नंबर टू रहा होगा या माइनस टू रहा होगा। हमने सॉल्व करके आंसर निकाल दिया, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन, थर्ड वाला, आपने इसका भी आंसर निकाल लिया कि सर बहुत आसान है कि यहाँ three x minus one is equals to plus minus x लिख दिया। एक बार यहाँ पे प्लस लिया तो मेरे पास x की वैल्यू वन बाई टू आ गई, और एक बार x को यहाँ मैंने माइनस लिया तो x का वैल्यू वन बाई फोर आ गया। ठीक है, x की वैल्यू वन बाई टू और x की वैल्यू वन बाई फोर, क्या दोनों ही वैलिड हैं? बताओ क्या दोनों ही वैलिड है? रख के देख लेते हैं कि भैया x is equals to one by two, three by two minus one, one by two, आ गया आंसर। X का value one by four, three by four minus one minus one by four, one minus one by four का mod one by four, one by four answer बिल्कुल सही है, ये दोनों आंसर सही है। ठीक है, बिल्कुल सही है। अब देखिए क्वेश्चन के थोड़े से मजे लेते हैं। Two x minus five is equals to one minus three x, one minus three x क्या होगा? सॉल्व करते हैं। आप लोगों ने आंसर निकाल लिया होगा, आप फटाफट से जैसे क्वेश्चन लिखे वीडियो पॉज करके अपना काम कर लिया करो, उसके बाद यहां आया करो। ठीक, उम्मीद करते हैं कि आपने अपना प्रयास ईमानदारी से कर लिया है। Two x minus five equals to plus minus one minus three x, एक बार प्लस साइन ले लिया, एक बार माइनस ले लिया, एक बार तो इक्वेशन बन गई two x minus five is equals to one minus three x. यहां से मेरे पास x की वैल्यू क्या आ गई, देखो यहां से x की वैल्यू देखें तो कितना बन गया जी, five x is equals to six, यानी सिक्स बाय फाइव। ठीक है कि भैया ये five x is equals to six बन गया, x equals to six by five. यहां पर दूसरी क्या, दूसरा केस माइनस ले लिया तो two x minus five is equals to minus one plus three x. यहां से मुझे x की वैल्यू दिख रही है माइनस ऑफ फोर। ठीक, ये आ गया जी x equals to minus of four और ये आपके पास x is equals to six by five. ठीक, ये सबने निकाल लिया तो ये आंसर आपका यहाँ आ गया था, यहाँ सबका फाइव बाई टू हाफ आया था, बिल्कुल सही। यहाँ सबका one by two one by four आया, बिल्कुल सही। यहाँ अब आपके पास six by five minus four आया। जरा आप इन दोनों वैल्यूज को एक्चुअल इक्वेशन में रख के देखो, एक्चुअल इक्वेशन में दोनों वैल्यू रख के देखते हैं, जरा गौर से देखिएगा, मजा आएगा। देखो आप टू एक्स यानी six by five minus five is equals to one minus eighteen by five. ठीक, यहां देखिए ये बन गया twelve by five minus of twenty five by five minus thirteen by five, उसका मॉड लिया थर्टीन बाय फाइव और यहां माइनस थर्टीन बाय फाइव। ओहो, कल्याण हो गया जी। देखो तो सही आप, आपने मैथ्स ही बदल दी, thirteen by five is equals to minus of thirteen by five. मजेदार, एक नंबर अपने ही नेगेटिव के इक्वल है और नंबर जीरो नहीं है। देखो कितनी बढ़िया मैथ्स निकल के आई है। फिर यहां देखें ये वाली वैल्यू भी यहां रखते हैं तो देखो यहां से क्या आता है कि भैया two into minus four माइनस फाइव का mod is equals to one minus x की वैल्यू माइनस फोर। यहां दिखता है मेरे बच्चे एट माइनस में माइनस फाइव थर्टीन, तो ये तो आ गया थर्टीन और यहां भी थर्टीन, ये सही है। फीलिंग बहुत मजेदार है इस क्वेश्चन से, बहुत सारी बढ़िया चीजें आप सीखेंगे। जैसा मैंने कहा था कि मैक्सिमम बच्चा क्या करता है, रूल बना लेता है। मैंने यहां आपको क्या समझाया इस वाले क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में समझाया कि एक नंबर है टू एक्स माइनस थ्री जो टू के इक्वल है, तो इसका मतलब क्लियर, एक नंबर है जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू टू के इक्वल है, इसका मतलब क्लियर है कि हम ये देखें कि ऐसा कौन सा नंबर है जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू टू है। आपको सबको समझ में आया, प्लस माइनस टू की एब्सोल्यूट वैल्यू टू होती है, आपने प्लस माइनस टू रख के निकाला, आंसर आ गया। प्लस टू का एब्सोल्यूट वैल्यू भी टू होता है, माइनस टू का भी टू ही होता है, यही देखा आपने। लेकिन हमने आंसर निकाला और आंसर आप यहां रख के देखो, सही आंसर। फिर अगले क्वेश्चन में देखा थ्री एक्स माइनस, तो यहां आपने क्या रूल बना लिया, यहां आपने रूल बना लिया, अच्छा ऐसे क्वेश्चन में कुछ नहीं करना होता है, सामने प्लस माइनस लगाओ सॉल्व कर दो, और उस रूल से आपने ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कर दिया कि भैया थ्री एक्स माइनस वन सामने प्लस माइनस एक्स लगा दिया, सॉल्व कर दिया, आंसर आ गए, दोनों आंसर सही है, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या हुआ, अब वापस हमने वही किया कि सामने प्लस माइनस लगाया, सॉल्व किया, दो वैल्यूज आई, एक काम की है और एक काम की नहीं है। एक ने सही मैथ्स पकड़ा हुआ है और एक ने मैथ्स ही बदल दिया है। यानी यहां पर आंसर की बात करोगे तो x की वैल्यू माइनस फोर ये तो सही है, लेकिन x can not be equals to क्या, सिक्स बाय फाइव, यानी यहां पर सिर्फ और सिर्फ एक ही आंसर आएगा, x equals to minus four. आया समझ में? हाँ, ये बहुत ही जबरदस्त चीज है। क्यों गड़बड़ हो रही है समझने की कोशिश कीजिएगा। जैसे ही आपने देखा कि एक नंबर जिसका एब्सोल्यूट वैल्यू माइनस टू, आपने कहा कि कोई नंबर ऐसा हो ही नहीं सकता जिसके एब्सोल्यूट वैल्यू नेगेटिव हो, आपने कहा जी गलत इक्वेशन है, देयर इज नो सोल्यूशन, बिल्कुल सही। आपने जैसे ही सामने नेगेटिव नंबर देखा वैसे ही आपने इक्वेशन रिजेक्ट कर दी। यहां क्या हुआ, एक नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू टू, भैया एब्सोल्यूट वैल्यू टू हो सकती है, वो दो नंबर है, या तो प्लस टू या माइनस टू, प्लस माइनस लगा के सॉल्व किया, आंसर सही आया। आंसर चेक करने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि हमारे प्रोसेस में कोई गलती ही नहीं है। किसी का एब्सोल्यूट वैल्यू नेगेटिव हो नहीं सकता और किसी का एब्सोल्यूट वैल्यू पॉजिटिव होता है, ऐसा दो ही पॉसिबिलिटी है, वो दोनों पॉसिबिलिटी हमने डील की, निकल गया। थर्ड वाले में क्या हुआ, एक नंबर है थ्री एक्स माइनस वन, उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू एक्स है, एब्सोल्यूट वैल्यू एक्स है।
x कैसा है पता नहीं भैया, x कैसा है, x पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। अब आप सोचो यहां पे यदि मैं x की वैल्यू आपको पॉजिटिव दूं तो क्या होगा? X की वैल्यू यदि मैंने पॉजिटिव दी तो आप कहोगे सही इक्वेशन है, x का वैल्यू नेगेटिव दिया आप कहोगे गलत इक्वेशन है। कहोगे नहीं कहोगे? आपको जो यहां प्लस माइनस लगा के दोनों वैल्यू मिली, दोनों पॉजिटिव हैं, और किसी भी नंबर का एब्सोल्यूट वैल्यू पॉजिटिव ही होगा, यानी सही इक्वेशन थी, सॉल्व होके सही वैल्यू आ गई। यहां क्या हुआ? यहां भी वही हुआ, एक नंबर की absolute value one minus three x, ये x की कुछ वैल्यू के लिए पॉजिटिव होगा, ये x की कुछ वैल्यू के लिए नेगेटिव होगा। जब ये x की वैल्यू किसी वैल्यू के लिए नेगेटिव होगा तो एक इनवैलिड इक्वेशन होगी, और यदि x की किसी वैल्यू के लिए पॉजिटिव है वैलिड इक्वेशन होगी। समझ में तो यही आया, absolute value negative invalid equation, absolute value positive valid equation. हमने यहां सॉल्व करके निकाला, दोनों x पॉजिटिव आए, दोनों ही इक्वेशन वैलिड थी, दोनों ही आंसर वैलिड। यहां सॉल्व किया, हुआ क्या देखो कि x की वैल्यू सिक्स बाय फाइव के लिए ये जनाब नेगेटिव हो गए। देखो आप, यही तो हुआ, सिक्स बाय फाइव के लिए ये राइट साइड नेगेटिव हो गया, एब्सोल्यूट वैल्यू नेगेटिव पॉसिबल ही नहीं है, इनवैलिड है। अब x is equals to minus four के लिए क्या हुआ, माइनस फोर के लिए पॉजिटिव हो गया, राइट साइड पॉजिटिव यानी एब्सोल्यूट वैल्यू पॉजिटिव, सही इक्वेशन है। तो यहां पर हमें ध्यान रखना है, जब इक्वेशन के सामने एक फिक्स नंबर हो तो वो इनवैलिड है वैलिड है हमें नजर आता है, लेकिन मॉड का यदि किसी ना किसी अननोन के इक्वल है तो फिर ये ध्यान रखना है वो अननोन जहां जहां नेगेटिव होगा इनवैलिड इक्वेशन होगी, वो अननोन जहां जहां पॉजिटिव होगा वैलिड इक्वेशन होगी। यहां आपने उस अननोन को प्लस माइनस रख के वैल्यू निकाली, दोनों पॉजिटिव आई, दोनों ही सोल्यूशन वैलिड है, चेक करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहां प्लस माइनस रख के जो वैल्यू निकाली उसमें एक के लिए राइट साइड नेगेटिव है, एक के लिए पॉजिटिव है, जिसके लिए नेगेटिव है वो इनवैलिड सोल्यूशन है, जिसके लिए पॉजिटिव है वो वैलिड सोल्यूशन है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन लिखते हैं। तो यहां से हमें क्या समझ में आ गया? समझ में बहुत सिंपल सी बात मेरे बच्चे, यदि मॉड किसी कांस्टेंट नंबर के इक्वल है तो उस नंबर को नेगेटिव देखते ही इक्वेशन यहाँ इनवैलिड है, रिजेक्ट कर देना है। कांस्टेंट के इक्वल है लेकिन कांस्टेंट पॉजिटिव है तो प्लस माइनस लगा के आंसर निकाल देने, दोनों ही आंसर वैलिड होंगे, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। लेकिन सामने यदि एक वेरिएबल है तो ध्यान रखना है कि आप प्लस माइनस लगा के सॉल्व तो कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो सोल्यूशन आए उसमें देख लेना कि राइट साइड जो है वो पॉजिटिव आ रहा है नेगेटिव आ रहा है। यदि राइट साइड पॉजिटिव आ रहा है, जैसे इस केस में दोनों वैल्यू के लिए आया, तो फिर आपके दोनों ही सोल्यूशन वैलिड है। और इस केस में क्या हुआ कि राइट साइड हमारा जो है प्लस माइनस लगा के सॉल्व करने के बाद एक वैल्यू के लिए कैसा आ रहा है, एक वैल्यू के लिए नेगेटिव आ रहा है, तो ये इनवैलिड हो जाएगा, और इसके लिए हाँ पॉजिटिव आ रहा है, ये वैलिड हो जाएगा। ऐसा भी हो सकता है कि दोनों के लिए इनवैलिड है, तो वो डिपेंड करता है कि जो एक्स वैल्यूज आपके पास आ रही हैं उन एक्स वैल्यूज को मेरे बच्चे आपको राइट साइड में रख के देखना है कि right side positive valid, right side negative invalid. ठीक है, ये तो एक तरीका है। दूसरा तरीका इस, हाँ, इस तरह के क्वेश्चन में जब सामने जो है वेरिएबल हो, यानी x की कुछ वैल्यू के लिए सामने वाला नंबर पॉजिटिव हो, कुछ के लिए नेगेटिव हो, तो ऐसे केस में एक तरीका और होता है सॉल्व करने का, जिसमें आपको सोल्यूशन का वैलिड और इनवैलिड होना नजर आ रहा होगा, उसको समझते हैं। जैसे ये वाला हमारा फोर्थ वाला क्वेश्चन है, इस फोर्थ वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक तरीका और हम सीखते हैं कि 2x minus five का जो एब्सोल्यूट वैल्यू है वो 1 माइनस थ्री एक्स के इक्वल दिया हुआ है। ठीक, यहां मेरे बच्चे इस मॉड का क्रिटिकल पॉइंट बता सकते हो। क्रिटिकल पॉइंट का मतलब वो पॉइंट जहां पे ये मॉड अपनी डेफिनेशन बदलेगा, यानी जिसके एक साइड में प्लस साइन से खुलेगा और एक साइड में माइनस से खुलेगा। आप सब जानते हैं वो कैसे निकालते हैं। इसको इक्वल्स टू जीरो किया, x की वैल्यू निकाली, इसको जीरो करने से x की वैल्यू क्या आ रही है, फाइव बाई टू। तो आप क्या करोगे, आप इतना सा काम करोगे कि भैया x equals to five by two यहां रखा नंबर लाइन पे। अब इस फाइव बाई टू ने नंबर लाइन के दो हिस्से कर दिए हैं, इस फाइव बाई टू ने नंबर लाइन के दो हिस्से कर दिए हैं। अब हम क्या करेंगे कि एक एक करके दो केस बनाएंगे और दोनों केसेस में एक एक करके एक एक हिस्सा डिस्कस करेंगे। जैसे केस वन, फाइव बाई टू ने नंबर लाइन के दो सेक्शन किए, एक तो ये वाला और एक ये वाला। हम पहले ये वाला सेक्शन लेते हैं, यानी x is greater than equals to five by two. यदि x इस वाले हिस्से में है तो उसकी क्या खासियत होगी कि वो फाइव बाई टू से ज्यादा होगा या फाइव बाई टू के बराबर होगा। यदि x greater than equals to five by two है तो अंदर की वैल्यू कैसी है, पॉजिटिव। मॉड किस साइन से खुलता है यदि अंदर की वैल्यू पॉजिटिव होती है, प्लस साइन से, तो इसको प्लस से ओपन करो, two x minus five is equals to one minus three x. यहां से जब हम सॉल्व करके निकालते हैं तो x का वैल्यू आता है सिक्स बाय फाइव। ठीक, अब करना क्या है इसको ध्यान रखिएगा। देखो जैसे ही मैंने केस वन बनाया, इस वाले सेक्शन में x की वैल्यू जो है वो लिखी, मैंने इस वैल्यू को राउंड कर दिया ताकि मुझे याद रहे कि यार मेरा जो ये केस है उसमें मेरी इनिशियल एजम्पशन ये है कि x must be greater than equals to five by two, यानी x जो है वो फाइव बाई टू या उससे बड़ा होना चाहिए। जब मैं इस एजम्पशन के साथ इक्वेशन को सॉल्व कर रहा हूं तो मेरा सोल्यूशन इस एजम्पशन को फॉलो करना चाहिए। पता चला आपने x लिया तो फाइव बाई टू हाँ से ज्यादा है, माना माना आपने फाइव बाई टू से ज्यादा है, लेकिन निकल के फाइव बाई टू से कम आया, तो फिर क्या वो वैलिड होगा क्या? ऑब्वियसली नहीं होगा। तो यहां पे मैं देख रहा हूं कि जो x की वैल्यू सिक्स बाय फाइव आ रही है वो फाइव बाई टू से छोटी है, ये तो वन पॉइंट टू फाइव है और ये तो five point sorry two point five है, यानी हमारी वैल्यू इससे छोटी है, जबकि हमारा x होना कैसा चाहिए था, फाइव बाई टू या उससे बड़ा होना चाहिए था। ये इनवैलिड है, इनवैलिड आया था, आया था ना इनवैलिड, देखो इनवैलिड दिख रहा है।
अब दूसरा केस क्या करेंगे, दूसरे केस में मेरे बच्चे कुछ नहीं करना, नंबर लाइन का ये वाला हिस्सा डिस्कस करना है। नंबर लाइन के इस वाले हिस्से में हमें x कैसा दिख रहा है, लेस देन फाइव बाई टू, लीजिए x less than five by two. अब यदि x less than five by two है तो क्या होगा कि भैया x less than five by two है तो अंदर की वैल्यू नेगेटिव है। देखो आप, अंदर का वैल्यू नेगेटिव है। अब अंदर का वैल्यू यदि नेगेटिव है तो आप समझ जाओ कि मॉड जो है वो माइनस साइन के साथ खुलेगा, माइनस साइन के साथ मॉड को खोल दिया, वन माइनस थ्री एक्स सॉल्व किया तो यहां से मेरे पास x की वैल्यू माइनस फोर आ गई। फिर देखो हमारा ये केस जो है इसमें हमने एज्यूम किया है कि x must be less than five by two, तो जो सोल्यूशन आए वो फाइव बाई टू से कम होना चाहिए। क्या minus four five by two से कम है? है, इसका मतलब ये वैलिड है। इस वाले प्रोसेस से जाने का फायदा क्या है? फायदा इतना सा है कि आपको सोल्यूशन की वैलिडिटी जो है वो दिख रही होगी कि whether the solution is valid और इनवैलिड। तो जैसे मैंने ये निकाला ये एजम, हाँ, ये एजम्पशन के साथ, तो देखा कि भैया ये वाला सोल्यूशन इस एजम्पशन को फॉलो नहीं कर रहा है, इसको रिजेक्ट कर दिया। फिर इस एजम्पशन के साथ सॉल्व किया तो ये आया, देखा कि ये सोल्यूशन इस इनिशियल एजम्पशन को फॉलो कर रहा है तो वैलिड है, इसे पकड़ लिया। ये तरीका है। तो ये ध्यान रखना है, जब सामने कांस्टेंट नंबर हो तो, तो क्वेश्चन आसान होगा, प्लस माइनस लगा के सॉल्व कर देना है। लेकिन सामने कांस्टेंट नहीं हो, वेरिएबल हो, तो आप ऐसे केस बाय केस जाओगे तो आपको सोल्यूशन वैलिड और इनवैलिड नजर आ रहा होगा। कुछ लोगों के दिमाग में आया होगा कि सर ज्यादा बढ़िया तरीका है कि हम प्लस माइनस लगा के सॉल्व कर दें, जो सोल्यूशन आए उसके लिए चेक कर लें कि राइट साइड पॉजिटिव है या नेगेटिव है। बिल्कुल तरीका तो आसान है, लेकिन कई बार ये एक्स वैल्यूज बहुत गंदी आएंगी। मान लो 117 बाय 103 आ गया, अब उसको चेक करना इतना आसान नहीं होता है, लेकिन इस केस में वो सारी चीजें नजर आएंगी। इतना ही नहीं, अभी मैं जो क्वेश्चन लिखने वाला हूं वो आपके इस वाले प्रोसेस से एक तरह से होगा ही नहीं, होगा तो सही लेकिन बहुत गंदे तरीके से, और इस वाले प्रोसेस से बहुत आसान हो जाएगा। समझिएगा अगले क्वेश्चन की बात जो हम कर रहे हैं। देखिए मेरे बच्चे, एक और क्वेश्चन, x निकालना है, modulus of two x minus one plus mod of three x plus one is equals to, मान लीजिए मैंने कहा सेवन, ये लिखा, ठीक, ये एक इक्वेशन लिख दी। अब दो मॉड है, अब क्या करोगे? कुछ नहीं, बहुत आसान है। हम देखेंगे कि भैया दोनों मॉड के क्रिटिकल पॉइंट क्या हैं। अब क्रिटिकल पॉइंट जो दिख रहा है कि भैया इस मॉड का क्रिटिकल पॉइंट तो माइनस वन बाय थ्री है। जब मैं इस मॉड के अंदर की वैल्यू को जीरो करूंगा तो x की value minus one by three आएगी। जब मैं इस मॉड के अंदर की वैल्यू को जीरो करूंगा तो x का वैल्यू वन बाय टू आएगा।
आएगा नहीं आएगा? आएगा ना, तो लिख दिया मेरे बच्चे। अब इन दो क्रिटिकल पॉइंट ने नंबर लाइन के कितने हिस्से कर दिए? तीन। एक ने किए थे दो, हमने हर हिस्से का केस बनाया, दो केस बने, दो ने किए तीन, हर हिस्से का एक केस बनाएंगे, कितने केस बनेंगे? तीन। अब आप कहोगे ओ तीन केस करने पड़ेंगे। हाँ जी, यदि यहां तीन केस नहीं करोगे, प्लस माइनस लगाओगे तो देखो क्या होगा। यदि आप प्लस माइनस से ओपन करेंगे, इसके आगे प्लस माइनस लगाया, इसके आगे प्लस माइनस लगाया, समझिए प्लस माइनस से ओपन करने का मतलब कि सर हम तो मॉड को प्लस माइनस से ओपन कर देंगे, कर दो, यानी आपने एक तो ये बना दिया, एक आपने ये बना दिया। अब क्या करोगे? एक बार दोनों प्लस, एक बार दोनों माइनस, एक बार ये प्लस ये माइनस, एक बार ये माइनस ये प्लस, कितनी इक्वेशन बनेंगी? चार। यहां तीन ही केस में काम होगा, यहां कितने केस बनाने पड़ेंगे? चार। और सबसे बड़ी बात, यहां से जो सोल्यूशन आएगा, हर केस में से जो एक सोल्यूशन आएगा उसको क्रॉस चेक करना पड़ेगा वेदर इट इज वैलिड और इनवैलिड। यहां वो नजर आएगा, यहां वो नजर आएगा, यहां क्रॉस चेक करना पड़ेगा। और यदि वो चार सोल्यूशन में से अजीबो अजीब अजीबो गरीब से सोल्यूशन आ गए, 27 बाई 26, 103 बाई 117, ऐसे सोल्यूशन आ गए, क्रॉस चेक करना लग जाएगी बात। जबकि यहां कंपेयर करके दिख रहा होगा कि whether the solution is valid और इनवैलिड। तो ध्यान रखें ऐसे केस में हमारी ये जो अप्रोच है ना मेरे बच्चे, केस बाय केस, ये ज्यादा सटीक है। देखो <clears throat> कैसे जाना है समझना बहुत आसान है, बस आपको अच्छे से सुनना है और लॉजिक समझना है कि आखिर हो क्या रहा है, एल्गोरिथम कि आखिर चल क्या रहा है। देखिएगा, मैंने केस वन लिया, मेरे हिस्से में क्या दिख रहा है कि भैया नंबर लाइन के तीन हिस्से हो गए, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, ठीक है। तो मैं पहले इस वाले हिस्से की बात कर रहा हूं। x यदि इस हिस्से में है तो x की खासियत क्या होगी? x is greater than equals to one by two. इस हिस्से का मतलब है x की वैल्यू वन बाई टू या उससे ज्यादा है, है या नहीं है? है ना। लिख लिया मैंने, एक गोला क्यों बनाया समझ में आ रहा है? ताकि मुझे याद रहे कि सोल्यूशन को मैच करवाना है इसके साथ, वहीं से तो पता चलेगा वैलिड है या इनवैलिड है। शुरू करते हैं। अब गौर कीजिएगा, x यदि वन बाई टू से बड़ा है तो ये वाला अंदर का नंबर पॉजिटिव होगा, होगा नहीं होगा? होगा ना। इस वाले में x की वैल्यू वन बाई टू से ज्यादा है, ये अंदर की वैल्यू कैसी? पॉजिटिव, तो ये भी कैसा मेरे बच्चे? पॉजिटिव। दोनों मॉड के अंदर की क्वांटिटी पॉजिटिव है, दोनों किस साइन से खुलेंगे? प्लस साइन से खुलेंगे। खोल दो, two x minus one plus three x plus one equals to seven.
क्या आ गया? Five x is equals to seven, x equals to seven by five. क्या x की वैल्यू जो सेवन बाय फाइव आ रही है वो वन बाय टू से बड़ी है? हाँ जी है। इसका मतलब ये एक वैलिड सॉल्यूशन है, isn't it? Yes. Now next one, second case. Second case में क्या होगा? इस वाले सेक्शन को पकड़ते हैं। अभी हमने ये किया है, अब ये करेंगे। इसमें x की क्या खासियत है मेरे बच्चे? माइनस वन बाय थ्री और वन बाय टू के बीच में है, less than greater than equals to minus one by three less than one by two. फिर गोला बना लिया, क्यों? सॉल्यूशन को मैच कराना है इसके साथ, तो याद रहे ये बात, ठीक है। अब मेरे बच्चे बताइए, x की वैल्यू वन बाय टू से कम हो गई है, x वन बाय टू से छोटा है, तो ये वैल्यू कैसी हो जाएगी? नेगेटिव हो जाएगी, होगी ही नहीं होगी? नेगेटिव। तो ये वाला माइनस है, ये अभी भी x वन बाय टू से छोटा जरूर हुआ है, लेकिन माइनस वन बाय थ्री से अभी भी बड़ा है, इसका मतलब ये जनाब अभी भी पॉजिटिव है। Is it clear? अब इसके अंदर की वैल्यू प्लस है तो ये प्लस साइन से खुलेगा, इसके अंदर की वैल्यू माइनस है तो ये माइनस साइन के साथ खुलेगा। खोल देते हैं जी इसको, तो माइनस साइन के साथ खोल दिया, इसको अभी भी प्लस साइन के साथ ही रखा, ये इक्वेशन बन गई। देखते हैं plus three x minus x यानी एक्स आ गया, नहीं आ गया? एक्स आ गया। फिर यहां पे प्लस वन प्लस वन, ये लिख रहा है प्लस टू, उधर सेवन, तो ये फाइव आ गया। अब देखो क्या x इक्वल्स टू फाइव इस इंटरवल में है? नहीं है, इसका मतलब इनवैलिड है। क्या करते हैं? रिजेक्ट कर दें, छोड़ देते हैं, किसी काम का नहीं है, है या नहीं है? और at the last third case, कौन सा मेरे बच्चे? ये वाला। इस वाले में x की क्या खासियत है? Less than minus one by three. Clear? हाँ जी। अब देखो less than minus one by three का मतलब x यदि माइनस वन बाय थ्री से छोटा है, इसके अंदर की value negative, minus one by three से छोटा है, इसके अंदर का वैल्यू नेगेटिव, इसका मतलब दोनों ही मॉड माइनस साइन से खुलेंगे। जी हाँ, लीजिए माइनस से खोल लेते हैं। माइनस से कैसे खोला जी मेरे बच्चे? Minus of two x minus one, minus of three x plus one is equals to seven. अब क्या करेंगे लल्ला, यहां आ गया minus five x is equals to seven, x equals to minus of seven by five. क्या minus seven by five minus one by three से छोटा है? हाँ जी है। इसका मतलब दो वैलिड एक इनवैलिड सोल्यूशन। फायदा समझिएगा, यदि आप इसके आगे प्लस माइनस और इसके आगे प्लस माइनस लगा के जाते, चार पॉसिबिलिटी, चारों के आंसर आपको यहां पे बैक सब्स्टिट्यूट करके ही चेक करने पड़ते। इस वाले क्वेश्चन में तो क्या था कि सिर्फ राइट साइड में रख के आपको पता चल जाता था कि राइट साइड पॉजिटिव तो वैलिड, इन, नेगेटिव तो इनवैलिड, यहां पे नेगेटिव आया ये इनवैलिड हो गया, यहां पे पॉजिटिव आया ये वैलिड हो गया। इस बार राइट साइड तो क्या है, सेवन है, राइट साइड से पता नहीं ना चलेगा, पूरी इक्वेशन में रखना पड़ेगा, पूरी इक्वेशन में रख के ही चीजें पता चलेंगी, अदरवाइज पता नहीं चलेगा। तो यहां पे सब कुछ कैलकुलेट, हाँ, कैलकुलेट करना पड़ेगा। और आपको समझ में आ रहा होगा उसमें चार में एक और इनवैलिड सोल्यूशन आया होगा। अब बात दिमाग में कुछ लोगों की आ रही होगी, सर जब यहां तीन केस बन रहे हैं तो वहां चार क्यों बनेंगे, यहां तीन बन रहे हैं तो वहां चार क्यों बनेंगे? देखिएगा वहां एक केस बनेगा ही नहीं। दोनों प्लस साइन से खुले, ये प्लस से माइनस से खुला, दोनों माइनस से खुले, एक केस तो आया ही नहीं इसमें। कौन सा? जब ये माइनस से खुला हो, सॉरी ये प्लस से खुला हो और ये माइनस से खुला हो। इसको माइनस से खुलने के लिए x की value minus one by three से छोटी होनी चाहिए, इसको प्लस से खुलने के लिए x का वैल्यू वन बाई टू से ज्यादा होना चाहिए। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि एक x minus one by three से छोटा हो लेकिन वन बाई टू से बड़ा हो? पॉसिबल ही नहीं है। तो चौथा केस यहां होगा ही नहीं। तो ये ध्यान रखना है, केस बाय केस जाओगे तो सारी चीजें स्मूथली हो जाएंगी, और ना सिर्फ स्मूथली हो जाएंगी, आपको आंसर दिख रहे होंगे whether the answer is valid और इनवैलिड, उसको क्रॉस चेक रख रख के कैलकुलेट करके करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ध्यान रखना ये बड़े काम का मेथड है, ठीक। तो यहां पे हमें अब, अब हमें समझ में आ गया, दो दो मॉड होंगे तो क्या करेंगे भैया, कुछ नहीं, आप उसके दो क्रिटिकल पॉइंट जो है उनको नंबर लाइन पे मार्क, नंबर लाइन पे मार्क करेंगे और फिर केस बाय केस चलेंगे, पहला केस, दूसरा केस, तीसरा केस। कुछ लोगों के दिमाग में यह भी आया होगा कि सर आपने हाफ यहां इंक्लूड किया, यहां नहीं किया। मेरा एम है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी पूरी नंबर लाइन को, पूरी नंबर लाइन को इंक्लूड करना, पूरी नंबर लाइन को डिस्कस करना एक बार। मैं चाहूं तो वह हाफ को यहां लूं, चाहूं तो यहां लूं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस हाफ लेना है, किसी एक जगह ले लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आपने हाफ यहां लिया है, यहां मत लो। ऐसा भी कर सकते थे कि यहां हाफ नहीं लेते, यहां ले लेते। माइनस वन बाई थ्री यहां लिया है, यहां नहीं लिया है। आप ऐसा भी कर सकते थे कि यहां नहीं लेते, यहां ले लेते। मेरा एम तो ये कि कोई एक्स बचना नहीं चाहिए, सारे एक्स कंसीडर, कंसीडरेशन में आने चाहिए। बस ये ध्यान रखना है कहां लेना है, ये आपकी चॉइस है। आप चाहो तो मजे लेने हैं तो दोनों जगह ले लो, उससे क्या फर्क पड़ रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाफ सोल्यूशन आना होगा, यदि हाफ सोल्यूशन आएगा तो दोनों जगह से आ जाएगा, और आएगा तो आप कंफर्म देखो किसी एक जगह इंक्लूड कर लोगे तो भी आपका काम चल जाएगा। तो ध्यान रखना है, ये इक्वलिटी का साइन कहीं भी लो कहीं भी ना लो, उससे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है।